कर दो चलो आप से बताओ कैसे हो लाइक कर दिया बढ़िया है वाज जाड़ी है सबको कमेंट करना तो कि लाड़ी कुमार बोई जाड़ी है फिर करो कमेंट कर दो जाड़ी है सबको तो फटा फटा आप सब कमेंट बता है मरे भाई जल्दी आसरा रही है सारे लोग फटा फटा लाइक करते हैं जितने लोग जुड़े हुए है चलो तो आज से प्लान बनी गिया कि फाइनली अब है ना वो कहानी चालू पढ़ेंगे ह अब कि सबको क्लियर है ना हवाज जाड़ी है ना कि अब को कि सबको के ना तो कल अपना बढ़ी अजजबर आई रही दम कल है ना कल गलका भी पीशला एक डम माइंड बलाइंड चला हुआ है तो यह आज हम बात करने वाले हैं आपका सबको मॉस्ट वलकम से एक बाड़ सारे लोग लाइक करना दो नहीं की होंगे ठीक है तो आज क्या रहने वाली है इस महा मुकाबला को घड़ी समाप्त रहने वाली है आप चुकि अब चंद मिन्टों के बाद है ना प्रफिट कल 36,000 हुआ है यह हुई ना बात बहुत बढ अगरा भी जितने लोग लाइक कर दिया दिल से लभी उनको सबको ठीक है दिल से लभी वडिया है ना वाइस वस्टी लिए है ना सब चीज बूके है ना सब को वरिक्कत नहीं ना है है कि लेइड है वोके है अ कि अ हो है थोड़ी तो जोलोग इसटे में आपके पास का तो पांगते सींगा थीक है और चुकर ये लिविवन वहां सब करें तो आपका मैस रहने वाला है ना जो आपकी इमात्य है उसको बड़ी मश्किल अब कोशिस करो आप फोजी मेरे वाई कोसिस किया करो कि थोड़ी सी टाइम निकल जाती है थोड़ी सी तो ऐसा कुछ नहीं कल दीवा प्रभूट हुआ है बढ़िया प्रोप्रेट हुआ है जो मैंने शेरिंग किया हुआ है सब आपने क्या बोलते हैं वह टेलीग्राम पर है ना तो कल कभी मैस जो पीए सल का था मैं देखो मैंने बोला इसलामाबादी यॉनाटट मैं इसको भी निकर रही है और निस्टी तूब से इसलामाबादी इसलामाबादी यॉनाटट नहीं मैस को विन किया है ना तो प्रेडिक्संस जी बढ़िया ही था भाई ने कमेंट किया था कौन सैलेज था पुछा सर इसलामाबादी यॉनाटट तो हाँ बूल यहां कर दो इनाटट को कि अच्छा कोई बात ने में भाई कोशिस करेंगे है ना कोशिस थोड़ा सा कोशिस आप कर ले तो ना मेरी तो फूल मैनद रहती है ना अगर आप थोड़ी सी है ना आज कौन जितेगा बताएंगे हर्चेश बताएंगे करने की कोशिश करेंगे हम आज वाले मैच को चलो तो बात करते हैं मैच रहने वाली है आपकी मैच रहने वाली है अपनि सबकू पता है हम को नहीं सबको पता है ना पूरे जितने केर रहे हैं सब को पता है तो आरे 46 कम真的 कर लें हां ठीक है कर दो देते हैं सबच हो तकत एजशो यह सब कम्प्लीट टेंसल नहीं लो छांज तो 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 ने वाली आपकी वहीं तो बैंगलोर भरसेज आपका दिल्ली के बीच रहने वाली है ना कि पिछ कहा है सेम कंडिशन आप सबको पता है कि वहीं मैच रहने वाली है आपके चिन्ना क्या है वो में पेंखे guys है तो वहीं होगी अरूंडली के ग्राउंड पर दल्ड़ि में मैज खेली खेली को पता है कि और ँधियों पर अरूंडली के ग्राउंड विल्स को पता है और दोपता है सबसे बड़ी चीज की इसको मिलेगी यह एस अप्टा है कि अभी तक जितने वी मैच हुए है है इस वह उपर जितने वे डबलो पील्स के मैच हुए है हर मैच में हैंना हर मैच में पेसर सु उनको ज़्यादा अड़ दिशन यह जो ठोड़ी सी अड़़ांटेज है आपका इस इनर्स जो है उनको पूरी तरह से दोनों इनिंग में एडवांटेज मिला होगा एस पिनर्स कौन-कौन से हैं जैसे मांग लो लेग ब्रेकर है स्पिनर्स हुए है ना लेग ब्रेकर शुए प्लास गुगली मास्टर शुए है ना जो गुगली घ्यान करते हूं इनको नसी तरुप से अडवांटेज मिल रही है इस वहनुपर दोनों इनिंग किसको एस्पिनर्स हो गए लेग ब्रेकर हो गए गुगली मास्टर से और ब्रेकर से जिसको काफी ज्यादा अडवांटेज मिलने वाली है इस वहनुपर तो चलो यह इतना हो गया तो अब बता दें आप सबको कि एस्पिनर्स सबसे बड़ी आपकी मुमेंट जो मिलने वाली है वह एस्पिनर्स ही आपको गेम में लेकर चलेंगे ठीक है एस्पिनर्स चुकि पेसर्स जो है उनको शुगाती दौर्स में भांटेज बालते सबस्ट पेसर्स को तो एस्पिनर्स को ज्यादा लेकर अपने पैंटेसी टीम में चलो थीक है फ्लस में और रांडर से ज्यादा कर लेना और प्लस में बालर से ज्यादा करके जाना कि फैरियर के खीर के जाना है तुक्त comment अठ्य तो आप क्या करोंगे अपने टीम में ज्यादा करके चलो यह तकि में बाल बॉङल ज्यादा करके चलो आपकी अच्छी खासी रेंकिंगे थोड़े खोड़ा होगी चुकि पूरे के पूरे फैंक किसी जगत फूल फैंक किसी जगत जो कहां है टॉप और लेकर चलेगी है ना टॉप अडर जितने हैं बैटर उसको लेकर चली टॉप अडर ठीक है टॉप अडर समझ पा रहे हो आप सब बड़ा बड़ा लेकर चलेंगे आपको उतना लेकर चलना है नहीं है ना कंबीनेशन में बताएं कि कैसे कंबीनेशन करोगे तो पिस की जहां तक बात रहने वाले हैं यहां के यहां के पिछ कैसी है जोंगे ना सबसे चोटी ग्राउंड है अब आप सब देख लोगे लेफ्टी उनके तरब की जो ग्राउंड है सबसे चोटी ग्राउंड है लेफ्टी के तरब से आपका ग्राउंड हो गया थे तो आप समाजाओ यह क्या हो गया आपका यह ऑफ हो गया है यह हो गया लेग तो देखो यहां की जो पीछे ये इस side की यानि कि off की जो है ये मात्री की इतना है तो 46 मिटर की है ना दूरी एश की ये वाली पाट की है ना मात्र 46 मिटर की दूरी है ठीक है और उसके बाद आपका fronter जो है सामने है इसकी दूरी जो है 64 मिटर की है ठीक है प्लस में यह आपका 63 है ठीक है और यह जो है आपका बियालिस है तो सबसे ज्यादता हुथ कहां लगेंगे तो आपका यह दूरों जगां आप सबसे ज्यादता सट सब्सक्राइब मेत बात बता दो तो टोटल 10 मैच हुए है I am the .. जिसमें पहले बलाओ करने वाली जो टीम किया हुआ है। और जबकि दूसरी चीज करने वाली जो टीम है, है ना, दूसरी जो बैट करने वाली टीम है, वो तीन मैच भी नहीं किया हुआ है, इस बहन उपर, इसके ग्राउंड पर, तो अरुन जतली के ग्राउंड है, है ना, तो ये चीज है, इतना आप सब समझ गया, जस्ची है, तो ये चीज़े है, बाकि अगर हम लोइस स्कोरिंग की बात बता दे, सबसे लोइस स्कोरिंग है, तो यहाँ पे 100 कितना है, तो एक सो आपका 35 के आसपास है, लोइस स्कोरिंग, इस बहन उपर, है ना, तो अब आप लो जान लो, कि प्लेइंग एल्वेंस क्या रहने व है, तो आप लोग जान लो, कि टीम न्यूज क्या है, मैं बता दरहूं आप सबको, तो निश्य तुरूप से तीन इस ग्राउंड, तीन डिपार्टमेंट है, है ना, तीन डिपार्टमेंट है, अरुन जटली के ग्राउंड पर, और एवरेंस स्कोरिंग जो होगी, आपको मिस्चित रूप से, एक सो चालिस से लेकर, एक सो शत्र की आजपास, इस भेनों पर आपको एवरेंस स्कोरिंग देखने के मिलेगा, किस ब्राउंड पर तो अरुन जटली के ग्राउंड पर, ओके, और बाकी टीम न्यूज, अब सबसे बड़ी चीज की टीम न्यूज क्या रहने वाली है ना, टीम न्यूज क्या है, टीम न्यूज क्या है, तो आप लोग सबसे बड़ी नाबर टीम न्यूज, पहला है कि दोनों टीम जो है आपका, यानि कि दिल्ली और आरसी भी है ना, दोनों, दिल्ली जो है पिछला WPR से पहुँच चुकी थी, पिछला जो मैस था, फर्स्ट डबलू पियर्स था, उसमें दिल्ली यह पहुच चुकी थी, जबकि आरसी हमी, वहकुच चुकी तो काफी काटे की टर्कर के मुखाबलाइं रहने वाली है, दोनों तो टीम जो होगी आपको खेलती हुए आज इस मेगना आ तो यह आपको खेलती हुए नजर आसकती सकती है उसके बाद दिल्ली की जहां तक बात करते हैं तीशर टीम ने उचकी दिल्ली की तो दिल्ली जो है अपने प्लेंग इलमेंस में कोई चीज नहीं करे रहा है ना कोई चीज नहीं करे रहा है सेम प्लेंग इलमेंस दोनों टीम की रहने तक दिल्ली की आपकी रहने वाली से प्लेइंग इलमिसे नमाने वाल है कि अब बता दे आँ हांend और सिब्स में मातर एक चेंज होके कौन तो मेजना बेटिंग और में आर सी भी थोड़ी से से चेंज हो रहा है यहां कि दिल्ली की जो बॉलिंग बॉलिंग और बाल प्लस बैटिंग दोनों बढ़िया है लेकि तरह से फ्लॉप चल दे डॉलु पे लिए नुक्राश्वा से ठाब खुर ठीक है बागी मेगना जो है काफि टेक्निकल बैटर से है लिए बाले में हम आगे बताएंगे आपको कि मेगना को कब लेना है लेदिक तो मेगना जो होगी आपके लिए निस्टी तुरूप सी टेक् तेम बना कर भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ है तो सबसे पहले जान लूँ संसी किया है जिली की क्या है प्लेंग इलंज सबसे पहले आपका नाहा माता है मैद करेंस कि बूस्सरे नमबर प्याएक कौन स्फिफाली बढ़ेंकि ना इंधर आपका निधर फीर इंप शेया जाती है नहीं तो कभी एलज स्केप्सि आ जाती है तो बैसी हम पता है कि या तो जेमी आएंगी और नहीं तो यह इन दोनों में को यह उपर में चाहिए सकता है तो मालो आपका यसे कि यहां जारी है ठाश्क है कि एक पय कि यहां पर डोल रिक शवां गई ठीक है चार पर कॉन जेमी पांच पर मैडिजन स्कैप मैडिजना कैप छे पर आपका छे पर आ रहेगी आपका जेस्ट जोंसुंस जेस्ट जोंसुंस साथ पर आपका आने वाली है कौन तो राधाया दो कर दो फुर्ण जाधाया दो सात पर आने वाली है आठ पर आपका आएगी कौन तो आठ पर अरुन धती रड़ी ना अरुन धती रड़ी इस अनो पर कौन आइगी तो नो पर आने वाली है आपका सिखा बांदे है ना दस पर कौन होगी तो यह आपको रने वाली यह वो तानिया भाटिया जो की बिकट कीपर से है ना और ग्यारव पर आपका वहीं टिश्टन शाद हो जो की राइट सार मेडियम पेसर से बासमन में आ रही तो यह रहने वाली ही आपकी प्लेइंग अरे मीचे कट गया है या है ना नौ पर नौ पर वहीं आएगे शीखा पांगे तो यह किसकी प्लेइंग अलवेंस है तो डिलिखी प्लेंग इंगल मेंस है ना अब हम बात कर लते हैं आपकी थोड़े चर्चा कर लते हैं लिके पिर ऑड़ेंसे के वारे में आ डिली की टीम में कॉन-कॉन बढ़िया खेलने वाला देखो सबसे सबसे पहले आपका मैरेजन्स कैप यह पूरे अपने कोटे का चारवर गयंद करेंगे मारेजन्स के बाद देख्व है आपका टॉप और में ही बॉलिंग कराती है प्रावर प्ले में ही गेंद कराती है उसके भाग की बाद आपको बदेखेंगे शीखा पांडी को बढहें आपक्सेयों लुसंभाश not a Love कषिखा हम दोनों खाहिए इक ट्रूप से एक दो से जादा उभर नहीं करने वाली है कौन TO learners कीजन और इसके बाद आपका नाम आता है जयस जॐ duel सून का जो कि मिडिल आडर में इसकी बॉलइन आती है ये भी आपना प्राती है क्ली ठीन प्राती है तो जयस जांसन हो गया बाकिर रादह याद हो ये भी प्राती है करा T सबसे बड़ी चीज है कि अब लेकिन यह भी आपको एक प्लस ओवर करते हुए दो प्लस ओवर दिखने वाले हैं तो यह सबसे बड़ी चीज है कि अब देखो सबसे आपको मैं फैंटिसी के जहां तर टिप्स की बात रहती है तो मैं आगे बताने वाला हूं लेकिन थोड़ी से आपको हैलाइट्स की तौर में बता दिया कि कौन कितने ओवर गेंदी करने वाला है ना देखो जेस जॉन्सन की भी ओवर कर जाते हैं तूकि तो अरुन गत्य रड़ी का हाना लेकिन शिखा पांडे यह इंपोर्टेंट है यह अभी तक जितना डबलू पेल्स की मैस खेली हुई है शिखा पांडे हर मैस में आपका शिखा पांडे जो है एक प्लाइस दो प्लाइस मिस्टित रुप से विकट खेली हुई है कौन तो शिखा पांडे हर मैस में अगरी मैदीजन स्केप को तो सर पीया करने से तुप से हो प्रफल स्केप है न वो तो है चलो आप बात कर लिए हम यह रहा आप पूरी थोड़ी सी है थोड़ी सी नोलेज ज्यादा नहीं आगे नोलेज पूरी आपको देने वाल है तो उसमें अगर पूरे लाइफ से आप हार रहे हो तो हमें नहीं लगता है कि आपको कोई दर्द की दबा कहीं है अगर मिल सकती है तो यहां हवा नहीं रिजल्ट दे जाती है रिजल्ट शो होगी आपको पता चल जाएगी चलो बात कर लोते हैं आपको पता है कि तीन मैच से फ्लॉप चल रही है अभी मैं पूर टिक्स बता दिया एक तीन मैच से फ्लॉप चल रही है इस्वरती मंदा दूसरे नंबर पर आती है आपका ओपिन करने कौन करने आता है देखो अभी आप सब देखे होंगे दो प्लक एक दो मैच की पहले कौन करा रहा था ओपन इसके साथ में मोलन्यक्स बालिंग क्या बैटिंग कर रही थी रहता है मोलिनायर्थ। देखो RSVCB जहां तक प्लेंग सवाल है तो इसमें है कि ईूपर-N withdrawal होते रहता ह उपर नहीं किसके है यह कम नहीं है अब सब समझो समस्जो मौलेन जाओ कि दो यक MRC के पहले आपका अपिं दो में में की हूइ तो आब कहा थी सोफिय रुद्र छारिल में पांच नममर पे हैं और बाइटिंग सिक्षन में मतलब ऊपर नीचे रहने वाले हैं उपर नीचे कोई हो सकता है इसमें देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब आपकी आने वाली है चार पर पर आपका देखो चार पर हमको लगता है कि देखो एक मैस भी क्या हुआ था कि मेगना को ओपन कराया गया था और जब मेगना को कहा बैटिंग कराया था छे नंबर पी पांच नंबर साथ में वा डियका जब मेगना गरी गरना ना तो मेगना भी उसमें उस ूसमें कितना 42 जया 32 कर युडिना इसेaborस में प्याचितम भूला है तब तभी बड़ी खेल के वही हो तो बताते हैं कि ही तो मेघना को भी चीज़ और चीज़ हो सकती है तो देखते हैं फिलाल को मेगना को कहा चार पर ही रख रहे हैं ठीक है चार पर मेगना हो गई पांच पी आपको निश्ची तरुप से रहने वाली हैं देखो पांच पर रिचा घोष एकड़ों फिक्स है ना रिचा घोष जो एकड़ों पांच पर उसका फिट है लेकिन एक चीजह है अब समझ जाओ आप लो कि अधर्वाइज टीम जो है मानलो की 16 ओभर 17 ओभर तक मानलो आड़सी वी कि अगर दो दो प्लस तीन प्लस विकट गिड़े हैं तो वहां पर आपको क्या होगा रिचा घोस की जो बैटिंग ओडर होती है उपर आ आपको आने वाली है जो की काफी विकेट टेकर इस्पिनर्स है ना वड़े हम कि जो दियर को बढ़े हम साथ पे आपको आने वाली है साथ में यह कौन एस मॉलेनियक्स कुल टीम जो भिआ है आप पो निस्चित रुप से दो-तिन मैं उस को किया है ओपन क quality मिस से using पर आपको आने वाली है कौन तो स्रेयंका पाटिल जो कि पिछले मैस में काफी है ना important पिग रही थी और मैंने बोला ही था यह सोबना और नहीं थी वो आज आसा थी हां स्रेयंका पाटिल और सोबना को मैंने openly आपको आपको आने वाली है नौ नमबर पर आपको आने वाली है इस पोखरकर है ना इस पोखरकर खेलने वाली है आपको आपको आशा कहने वाली है जो कि काफी पिछले मैस में अगर टीम विन किया हुआ हुआ है आरसी वी अगर फाइनल पहुंचा हुआ है तो वो किसके कारण पहुंचा है तो शोबना आसा के कारण क्योंकि देथ में बॉलिंग यहीं कराई हुई थी है ना विश्वा जो ओपर था शोबना आसा ही बॉलिंग कराई हुई थी है ना और लाज्ट ओवर्स में जाकर भी इसमें कितने पांच रन से मैच को विन किराया और प्लस में एक प्लस विकेट भी लिया हुआ था कौन तो यह शोबना आसा क्योंकि मैंने बोला हुआ था यह चुछाने वाली है ना शोबना आसा वह चीज हो गई और ग्यारव पर आपको खेलते हुए नजराने वाली है कौन तो रेनुका शिंग ठाकुर ना रेनुका यह खेलते हुए आपको ग्यारा पर जाना लिए जो कि पूरे पूरे मैच में फ्लॉट चल रही है मातर एक मैच में इसको तीन दो प्लस विकेट मिला हुआ था और वह भी मिला हुआ था कब जब मैंने बोला कि यह आज मैंने खुद भीशी इसको बना कर देजा हुआ था तो अब हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी प्लेइंग इलमेंस जो है वहीं है आपको मंधना सोफिर डिवाइन्स एलिस पेरी मेगना रिचा घोस ब्रेहम मॉलेनियक्स स्रेंका पाटिल्स ना पोखरकर और शोबना आसा और रेनुका शिंठाफुर तो यह है इनकी कि अबर नेकर यह एक दम अपने कोटे का चार अबर यह गयाने करने वाली है उसके बाद आता है जर्जिया बढ़ेंगे हां जर्जिया बढ़ेंग्स की अगर हम बात कर लें तो देखो शोफिर डिवाइन्स जो है इसके एक उबर कन फार्म है एक से दो अबर इसके अबर जो कि मडल और बॉलिंग एदि जर्जिया बढ़ेंगा पार्टिल्स आप सब समाजना मैं आप को बता रहा हूं कि जब श्रींका पाटिल्स इक निंग बढूलिंग करेंगे न तो इसके चार वर कन फार्म है और पता है कि इसका ओबर तो कटेगा ओवर तो यह इक ओवर ग वाकि शोबना आशा आपको करते हुए आपको दिखेगी शोबना आशा तो यह चीज़े आब हम बात कर लेते हैं इतना आक शब जनकारी ले लिए पता कर लीए बागी जितने लोग लाइक नहीं की है फटाफट लाइक करना है ना बाकि कल की जो हमारी प्रोडिक्शन से एक दो माइंड ब्लोइंग गई हुए इसकी तो पीसल मैच की जो कि मैंने अर्निंग शो किया हुआ है टेलेग्राम पर मैंने अर्निंग शो कर दिया है तो यह सीज़े हैं तो अब हम बता दें आपको फैंटेसी के टिप्स क्या आने वाले हैं दोनों टीम की फैंटेसी के टिप्स क्या होगी हमार तो सबसे पहले थोड़ी सी प्लेयर बैटल समबाद कर लेते हैं कि अभी तक डबलू पीयर्स में किसका कितना बढ़िया रिकॉर्ट्स रहा है प्लेयर बैटल्स में असा आप लोग यह बताओ कि आमेर ब बैटल बताओं या डारेकली प्रोपोर्शनल सेंटेसी के टिप्स बता दू जैसे मैं लाइव सेसं में बताता था आप लोग कमेंट करना ठीक है कमेंट करोगे तो फिर मैं फ्रेंट थोड़ी सी प्लेयर बैटल बता दूंगा कि डबलू पीर्स में उसकी किया इस्टिती है मज़ा आयेगा है यह अई सा कुछ है नहीं मिस्चित रूप से वह चीज़ करके गया हुआ था कि तुकि है न वह जीर रहने वाली है रहने और मैंने फैंतिसी के टिप्स बता दो है ना सारे लोगों की एंटिसीं की cuts हो अगर सस्वाल है अगर आप समय competa के करना सब्सक्राइब है कैसा नहीं सब्सक्राइब retrouve आगर सब्सक्राइब है व्ह Lilly nis aş जयुंड मैं selfish करेंगे टिप्स ना को अपको कम बतार था थोड़ी सी ले लो थोड़ी के लिए लो लेस्क्राइप में तो आप आपको पता है कि टिप्स से या जनकारी यहां या ना में टिप्स तुहां जनकारी पनो आयोब को प्रेक्टर ले एन फर्स्ट इनिस अड़े हां यार मैं तुम बोला ही था आपको है ना ये को मैं जो बोलता हो ना वो ना हो ये हो नहीं सकता है लेकिन वहीं सीजे जो ट्रस्ट कर गया हम पर उसकी जीत है और जो भरोशा नहीं किया तो हो है ना वही दाने वाले है है तरह लोग को कमेंट आदा चीन तब हम बताएंगे ना कंभीणेशन साथे लोगे रूपि हां मैं लिग्ट नहीं हां लीग दो कंभीणेसंस था मेलाश्म नियुक्त आना आप सब को लोगा तो टीपस ही ले लो ठीप से लेलो ठीक है टिपस कर दें हां याना टिपस पिछले मैंस में पेड़ी जील की कैप्टेंस थी हमें पता है पता है कि पेड़ी जील की कैप्टेंस थी और मैंने खुद बनाकर भेजा हुआ था अपने भाईयों को कैप्टेंस किसको पेड़ी को मैंने खुद बनाकर भेजा हुआ था अपने भाईयों को कैप्टेंस किसको तो अगर ज्यादा लोगों तो बड़िया रहने वार lucky कम बिनेशन कमेन से बताएंगे पहले ज़रूरी है उसके बादको पहले आपको टिप्स जरूरी है लेक प्लेयर्स के बारे में टिप्स बता दूगा थीख है डिम एल्बंस कब खेल लोगा वाप जानो कब खेल रहे हो है लेस आप जानो कब खेल रहे हो दूरी में सब्सक्राइब है चलो फैंटेसी के टिप्स लेलो चलो फटाफट फैंटेसी की टिप्स लेलो फटाफट है ना चुकी कम्बीनेशन्स बताने के भी टाइम लगेगा है तो फैंटेसी के टिप्स लेलो विकट कीपिंग फॉर्मेट में सबसे पहले नाम आता है आपको विकट कीपिंग फॉर अब आप देखो बैटिंग कब करती है ना बैटिंग करने करने में करती है रिचा भूलडर के बाटिंग करने करती है अगर हम इसकी ठोड़ी चेस तो पिछले मैच में 14 उसके पहले 36 और नबाद रही है उसके पहले 51 की बड़ी पारी आई हुई थी उसके पहले आपका 30 की पारी आई हुई थी तो अब लगबक हम 4 मैच की आपको रिकोर्ट में दे दिया है अब सबसे बड़े चीज को हम रिचा को लेंगे कब है ना तो दूसरा आपसन जो है आपका तानिया भाटिया दूसरा आपसन कौन है तो तानिया भाटिया बैटिंग कहा आएगी बैटिंग इसकी आने वाली है नौ नमबर नहीं तो दस नमबर दस पर ही आएगा इसकी बैटिंग यह आपके लिए उतना बढ़िया अपसना जान लो तानिया भाटिया आपके लिए ग्यार लेकटिंग में किसी टीम में इंप्रेट नहीं है इसको तानिय बाति आगा एक चीज है आपको फैंटेसी को पॉइंट दे सकती है आदरवाइस कर ले या इस्टॉम्पिंग करें तो वहां आपको फैंटेसी को पॉइंट दे सकती है लेकिन अगर विकेट कीपिंग फॉर्मेट में सबसे ज्यादा है इंपोर्टन पेक है तो वो को ने पुख जो कि जो ने इसको है कि यह आपको बैक घृटिंग से बैक अब देगी है तो अगर कोई रिकट की एविकर इपिट अब कोई आपके लिए बढ़िया है तो वह कोण देशा भी चाव इस इसमोस्ट्रिक हैं यहाइज है पीकिया ज सकते हो अगर चाहर हो तो देखो आर्सी जो है आर्सीबी की स बडिल और की है ना मेदिल और की रीड की आपको हडी सकते हैं किसको तो रीचा गोस को चुकि रीचा वोस दिस इस मुश्ट इंपोर्टन स्पीफ और मिडिल और आट सी विटिम हो के मिडिल और की सबसे बेश्ट प्रिक आपके लिए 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 चाहू अगर आप इस पे ट्रस्ट जादा करते हो तो अधर्वाइस चाहू तो इसको भूस कर सकते हो रिचागों को क्योंकि हर कोई कहा इसको मिडविट एक लेसा लेकर घृट ना अगर्च डिम के साथ उत्ते साथ में जा रहे हो एक दो क्या रहे हो एक दो टीम के सान् बात करने वाल है किसको हम क्यांट कर सकते हैं पहले इने में बैंटिंग करते हुए और सेकेन बैंटिंग करते हुए अपनी ग्रेयन लीकितिव में ले सकते हैं बैंटिंग जाने प्रक्रेंट में कॉन हमारे लिए मड़का है पहले बैटिंग करते हुए कॉन हमारे लिए इंपोर्मट हमारे लिए इंपोर्मट हो सकता है सबसे पहले नाम आता है आपका असमृति मन्हना का सबसे पहले नाम आता है ना अगर है दिस इस टेक्निकल बैटर टेक्निकल बैटर से असमर्ति मंधना है ना सब को पता है लेकिन यह क्या है अभी अगल फिलहाल इसकी हम तीन मैज की सीडियों सबसे पहले हम बात कर लते हैं इसकी जो आपकी असमृति मन्धना की जो है बढ़ा जो है कितने मैसे आप सब देख रहे हूं है यहां से देख लो तो पूरे के पूरे ये फ्लॉक ही है यह 24 रन से कुछ नहीं होने वादें हैं यह 24 रन से कुछ नहीं होने वाले है ग्राण लीए टीम में अदरवाइस बताओ जिस DEEM में यह तीनों में कैप्ट भॉष कैप्टें सोगी मंधना उस दिन तो उस भाई की पूरी हालत खड़ाब चली होगी है ना मैंने बताय रही था ये चीज को है ना तो चार मैच से मान लो ये मंधना फ्लोप चल रही है चार मैच से हम लेकिन अब यह सीज़ाब समझो कि हम मंधना को कब लेंगे जब चार मैच से आप लोसंजो तो यह सीज़े है इसको रिकार्ट ओर है अब देखो हम इसको लेंगे तौर प्लेंगे कब लेंगे रहे हैं कि में बताओं गा आप इसको डॉप करोगे मन्धना को तो इसकी जब प्रिप्लेश्मेंट के तौर पे इसको कि में अपने मन्धना को जब ट्रस तो सबसे पहले आप जान लोग यह त्निकल बैटर्स है सब लोग जान लोग चेंप को क्या बता रहा हूं सब्सक्राइब और जब आपको में कम्बिनेशन बता ओंगा जब गयादा की प्लेंगल मैं आपको तियार करके दूँगा तो वहां पर सबस्क्राइब एक जब मैं फर्स्ट चीजे बता रहा ओं तो यहां पर आपका ट्रंप निकलेंगे और जब मैं आपको कंबनेंस बताएंगे तो वहाँ पि का लिक्सिट के ऊपका ब्रॉपी ठीक तो तो ब्राइब के ट्रूप से कि चार मैज से छल रही है तो ले सकते हो आप पहले इनिग में बाटिंग करें हैं ना या भाग सकते हो ग्राइप में तेम में अधर्वाइस अगर चार रहे हो मार लो आप एक टीम के साथ में जाड़े हो तो मैं इसको नहीं बोलोगा कि आप कैटर करो अगर आप एक टीम के साथ में जा रहे हो तो इसको आप मैं नहीं बोलओगा कि head क करूंए करका कि मंधना को ऑगर एक कीम क्साथनें जाओ तो तुम्हारी उनक अगा दर नहीं है है ना रों लिए तुमिन तोट कर सकते बचभक नहीं करना चाहओ तो इसको बॉइस करके है है ना थो किया यह वह स्कूरिच करना बंड़िंग करथी minimal यह से किसे करतीटины क करती है inan तो मंधना जर शेके निए अगर बैटिंग कर दी होगी तो फिर इसको कर दो भी सी कर सकते हैं लेकिन अगर फ़स्ट में कड़े तो ले सकते हो ग्रयाली के टीम में अब उसके पाद हम बात करते हैं कि आपका दूसरी प्रयाते हैं इसके सांथ में यह तो मेखना आएगी हो सकता है कि आज मेखना को ही तरब से हो शकता है कि मेखना को अगर मेखना ही मालों आरे है बसात है पैगन पिछलै मैंश में क्या थे रिवाई दे क्थे व्लू देख लेते हैं इस WPS की जीवन कुण्डली इसाओ दो क्या हाण रहने माली है इसके डाबलो पियर्ज스 में शीन Judi प्लस एक विकेट है और एक में आया हुआ है का 28 ब्लस जीरो विकेट मात्र में तीन मेच का फोड़ी को स्बीस बताया इसको तो यह आपका मन्धना के वारे में आशोड़ी एसके वारे में चलो यह क्या है तो ब्लेकित की और नेक्राम कल एप कर्केदा है तो बहुत की पाछला चलो यह क्या है तो पर आलांगर से जर्थके 2गा नहीं करते है एक फम्र्ट सबस्क्राइब करते यह नि कहते हैं औरी आप प्ल admirers कि पहला लहीत तो इंपोर्टन पिंगराने वाली है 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 ना लेकिन यो क्या है थो एक तो ऑफ लेकिन की मंदना जो है सोड़ी भाइन जो है अगर पहले बैटिंग कर रही है तो फिर इसको तीम में आप लेश हुआ पहले अगर बेटिंग करें तो लेकिन अगर शेकर में इनिंग में कर रही थी फ्लॉप जाने वाली शेकर इनिंग उतना इंपोर्टेंट नहीं रहती है थोड़ीशी हिटर मिस्टाब के बैटर से तो पहले इनिग में बैटिंग रिफिर इसको ट्राइब करना ग्रहां लिए तो गोसी जाए और अधरवाइ बैटिंग फर्मट में बता रहा था आपको ठीक है उमना हो गई उसके बाद आपका नाम अच्छाह मेंगले इसको का में लेलींра कशी टेकनीकल भातर विnantवि वा भी लिलिंग सक्ग में equipped में फ्लों लेंक को लेंगे को फ्यलसिन तो एम सब्टेक्व कि तो आप लोग फोड़ी सि में इसकी मैस मैसर की रिखुर में देदूता हूँ अबुबुब्यच की कि लास्ट मैसर पिछली 7ucionesु comprised उसके पहले 15 उसके पहले शाट रं बड़ी पाड़ी आही हुई थी है ला और साहद मैंने इसका सबसे बड़े चीज हम इसको लेंगे कब हम इसको करेंगे या नहीं करेंगे कब करेंगे पहले बैटिंग करती है क्या इंपोटन थे सब्सक्राइब चुछ देखो यह आपको बड़ी पारी खेल के देशक्ती है कौन तो मेग लेंगे इसे आप बड़ी पारी की उमीद कर सकते हैं ग्रैली के टीम में भड़ी पारी की उमीद कर सकते हैं तो निस्टी तुरूप सिए कि आप इस से पहले बैटिंगे या बाद में इनिंग ऐसे सकते हो और चाह सकते हो एसיתי कर सकते हो औरवाहिस जाधा टीम के साथ में जाते हो व्. पूर्टन टाइच करती अब अपनी करने करने आती है कौन की फिर द बने के टीम है न है तो इसको रॉप प्लेस में आप सब देख रहे हूँ है ना दो पैसे ज्यादा कुछ नहीं की हुई है लेकिन कि आज़े टेक्निकल बैटर्स है ना टेक्निकल बैटर्स यह है आप इससे बड़ी पारी की उमीद कर सकते हैं किसी मेगलेलेंस की सेलेक्षन की जहां तक बात है इसकी आप सब्सक्राइब कर देख देख रहे हैं कि आपका नाम आता है शेफाली बर्मा का बैटिंग फॉर्मेट में नाम आता है सब्सक्राइब कर देखें कि यह जो है थी तर है पावर पले में थोड़ी तेजी के साथ स्कोविंग करती है पावर प्ले में थोड़ी तेजी की साथ रन करती है कौन है शेफाली बर्मा अगर चल गया अगर इसका बल्ला चल गया ना तब बरी बरी पारी आने वाली है तो अगर हम थोड़ी इसकी डवलू पेल्स की रिकॉर्ड में आपको बता दो तब पिछले ही मैच में 17 की पारी आ 18 है ना और 50 64.1 6 है ना ये इसकी पारी हो और वह किस अबक प्ले टक इसकी पारी है तो यह है इसकी रिकॉर्ड लेकिन अब सबसे बढ़ी चास की हम इसको कब लेंगे सभाली बर्मा को हम कब लेंगे अपने हैंते अकिस पहले बैट्ग करते हुए लेंगे या से के बाटिं या नहीं है लेकिन आप कबलोगे टीन में, आप इसको कबलोगी, जी य और समॉल ली कर तेम में, है ना, इसको कबलोगी आप, तो देखो तो में देखो सिफाली बड़मा, थोड़ी सी इस दूस चाब की बैटर से और। तो आप इसको मैं बोलूगा कि आजवाले अगर पहले तो थोड़ी से ज्यादा important ही है कौन और इंग Is as एक बात है कि बड़ी इसको देखे में होगा कि बड़ी पारी यसकी कि है कि इसकी तो सेफाले बर्मा की है ना शेफाले बर्मा की इंपोर्टन फिक है सेफाले बर्मा को आप Be वहारा कार करने तो ये जो है आपको ओमन प्छ रहने वाली है है यह ने हर तो आपका सिफाले वर्मा ये जो है कॉमन पिक है ठीक है यह हर किसी के फैंटेसी टीम रहने वाली है और ग्रेंड लिग कभ नहीं कि जाती है कैसे बनिंग कर जाती है तो ट्रॉंप कार्ड प्लेयर से आप ग्रेंड लिग कर सकते हैं ना कि बहेर वाली भीज़िए कुभीर मे जाती है कम से कम आपके फैंटेसी टीम में चाड़ प्लस चाड़ प्लस टीन प्लस ट्रॉंप कार्ड प्लेयर्स होने चाहिए तभी जाके आप ग्रेंड लिग है तध्यार कि शलो मैं बात कर रहा था से फाली कर माने तो निस्चे त्रव से ले से थे कए पहले र तो अगर आप एक तीं alone Whatsquis है और उसब बनाए औस ब्रणूरा सरस्म छाथста deteriorate ky we फिर अगर मैं सीबसी कर सकते हैं सभाजी को ना च्रक्राम है अगर इसका बला चल गया तो बड़ी पारी आज अगर अगर बला चला तो बड़ी पारी आएगे किसकी तो ले लो कि एक टीम में है ना अगर एक टीम के साथ में जा रहे हो तो फिर ड्रॉप में करना है ले सकते हो दोनों इने में इंपोटन पीक रहने वाली है और प्लस में चाहो तो पहले बैटिंग करें तो फिर दस्यत रूप करते हैं तो अब हम बात कर लेते हैं बैटिंग और में अब किसका नाम आता है जो लोग भी चुरे में फटाफट मेरे भाई लाइक लगणा करें जो पहली बाड़ होंगे नाम बाइल लगता है कि मन्हां से आपका काफि लगाव है ऐसा कुछ नहीं तो इसा कुछ नहीं है पर बात के लिए तो हमारे लिए यह सब सब्सक्राइब आनदेखा कुरूं तो कि हमारे लिए उसके बाद क्या है उसके बादा माता है जेएवर औरिक्स को नाम आता है वा इसको मैंने जब जब बोला है तब तब सुपर वीडियो है लभी बड़ी भाई लभी लाइक भड़ा कर देना ठीक है शुपर नहीं यार यह बोलो कि शुपर प्रडेक्शन्स भी हो रहा है वह शुपर लिखने में ज्यादा लगड़ा है तो और फास्ट कर देखिया और फा अब ताइम यह आज आने वाली है वाली है इसकी बड़ी पारी आने वाली है किसकी जैए मेरोट रिकास की ठीक है प्लेस में अगर इसकी रिकोर्ड्स बताए तो रिकोर्स छोड़ों अब ज्यादा टाइम भी नहीं है तो नहीं है इसकी सबसे पहले मैं रिकोर्ट से देखर सब बता दरहें हम आप सब को ठीक है तो रोड्रीकर्स आज़े ट्रॉम्प कार पी ग्राली के तीम में दोनों इनिम इंपोर्टन पी रहने वाली है एक तीम में इसको नस्टी तुरुप से भी सी कर सकते हो अप ग्राली के टीम मे अगर जादर टीम बना रहे हो तो फिर इसी एक साफ में जा सकते हो किसी एक तीम में तो जैमे रोडरीकर्स दिस इस इंपोर्टन पीक फॉर्डे ने वाली है जैमे रोडरीकर्स ग्राली के टीम में ड्रॉप निक रोवेश को उसके बाद आपका नाम आता है बैटिंग एक तो बैटिंग करें डिस इस टेकनिकल बैटर थे लिंग्यने के टीम में इसे आप बड़ी पारिल कर सकते हैं चालीश प्लस पचास में कर सकते हैं किससे कुछ तो मेघना चुकि आप सबने देखा होगा मेघना हमको लगता है आज मैच अपन मत करे ना ओपन हो सकता है कि एको पार एकुर्स पर शेलती है पते हो अप एकूद्गिंचने कि उनने सबक्राइब को है प्लेस में इसको करना और प्लैस में ग्रैन लिग टीम में इसको सी और भी सी नहीं करना बोहिस लिए सब्सक्राइन। इसको कर सकते हु ऑली अगहना इसके बात करते हैं बैटिंग फॉर्मट में अगरों कोई नई अब हम बात कर लेते हैं all rounder format में है ना all rounder format में अब हम किस-kis all founders को अपने grand league के team में लेंगे all rounder format में कौन हमारे लिए important रने बादा है ना किसको हम करेंगे cvc all rounder format में और किसको हम करेंगे cvc किस-kis all rounder को हम लेंगे इसको करेंगे cvc पहले बैटिंग करते हैं को नमारे लिए important होगा second बैटिंग करते हैं को हमारे लिए important हो सकता है all rounder format ठीक है और सबसे बड़े आपका ellis area अलिस प्रिए को अधिक है सबसे पहले आवाता है सेलेक्शन प्रषेंट 95 परशेंट सिलेक्शन परशेंट इसके बात करते हैं ना कितने करेंगी ऊभर यह चारवर करेंग लुटन करेंगे इसके टीन पर चारवर गेंद करेंग बांग करती है राइपसार बैटर्षां वेडियन परिश्र है बालिंग कराती है अब अब इसको तो पूरे के पूरे fantasy जगत जो है इसको लिया हुआ है पूरे के पूरे fantasy जगत एक टीम के शांथ में जा रहे हो तो इसको ज्यादा तर कुछ नहीं करना ज्यादा तीम अगर बना रहे हो तो CBC एक मिकर सकते हो है ना कि यह क्या है तो मिडिल ओर्डर में नहीं टॉप और बॉलिंग राती है यह पूरे के पूरे के पूरे इसको किया हुआ कि यहां पर पचास लाख अगर टीम आ रही है तो हर एक कीशी टीम में नहीं भी होगी तो यह कम से कम चालिस लाख टीम में तो हरा रही है तो आप इस पिदे करना अगर वही होगा ना जो जाएगा और चालिस लाख टीम इक बाढ़ ने बहान हो जाएसा ना तो आप इस पे ज्यादा ट्रस्ट नहीं करना अगर ले रहे हो तो तो एक टीम में लेकर चलना ज्यादा टीम में लेकर चलना जैसे कल आप सब ने देखा होगा है ना हाँ विनोद मौडिया सबको मौस्ट वर्कम से विशाल डीपक शुपर परफॉमेंसर लभी मरे भाई है ना तो वो चीज़ है दो जहां पर 50,60,50,50 लाग तो 40 लाग में या नैस्टी डुप से रहने वाली है लेकिन ने बहादरो ज़्यादा इस पर कर कर अगे दर वाइज किसी एक टीम में लेकर चलो ना तो लेडातो फिर इसको क्याप्टन लेकिन आप सबने कल देखा होगा जो पीएसल की मेच चल रही थी बाबर्स को पूरे के पूरे फैंटेसी जगत कैप्टन वर्श केप्टन्स किया हुआ था किसको तो बाबर्स को और मैंने क्या बोला कम्बिनेशन्स में की बाबर को ड्रॉप कर देना चुकि स्वाइब और वहीं कहानी हुआ देशिए हैं इतने को लेको डूब गया बावर्ष भाई ने कितने को ले सकते हो किसी एक पी में इंपोर्टन पीखे बात वह उसके बाद मेर्जन स्केप का बोलेंग करते हैं तो बॉलिंग करते हैं तो आफ यह क्या है तो बॉलिंग करते हैं यानि कि बॉलिंग करते हैं तो अब तक जब भी विकट लेती है बंडल के साथ में नियू गेंद के साथ में एकदम नश्चित रुप्शे पावर प्ले में आपको विकट निकाल में तो अगर इसको चाड़े तो तो अगर प्लैस में बैटिंग इसके कहा आएगी तो तो इक आरे हैं एक से देख रहे हैं आप अधिल्ली के तरफ यह तो दोनों किया है एक जो है आपको बालीं से बैटिक देगी डौसरी क्या है रिकट कीपिंग से बैटिक अब तो मिडिल और में जो दोनों पांच पांच है एक हुआ और दूसरा डीशी का हुआ तो यह दोनों आपके लिए इंपोर्टेंट है क्रियान लीक टीम में है ना वो चाहरी चाहर घोष हो और महीं तो मैरिजना कैप है चलो मैरिजना कैप की बात करे लेते हैं जब भी बेकट लेती है बंडल के साथ में बे स्क्रेंट कर रहे हो तो फिर मैरिजन स्क्राइब को आप कर सकते हो सीवेसी चुक्य यह विकर्टेकर्स बॉलर से है ने श्रीट रूप से हाना इसको आप करदू सीवेसी धियुर्याने के टिंव में है किसी एक टिम में है ना अधरवाइस दोनों इनिंग में इम्पॉटं पिखे चुक्कि इसके ओभर नहीं करते हैं इसके ओभर फूल चार ओभर कंपर इसके तो मैडिजन स्काथ के चार ओभर इसके कर फॉर्म है और प्लस में बैटिंग से भी आपको बैक अपर देगी है ना तो वह चीजी ए उसके बाद माता है आपका जेस जॉंसोंस का जेस देखो यह जो है झेस जोंसां की जहां टक मैं बात पत्रातों है यह जो है आपका स्रोल लेफ ताम अर्थो ड क्या से श्तिक लिए पर कितने होते हैं या इसके इसकी बैटिंग कहां आती है इसकी की ईसके नमबर पर इसके आगछिंप वा दोघए है है ऍंज innovation कहां इस अगर हम इसके रिकॉर्ट में आपको देड़ों तो हर में एक दो प्लैस एक प्लैस है ना ये विकट नस्टी तुर्चा निकालके देती है ये स्ट्रॉंस में आपको बैटिंग से खाफी अच्छा कासा बैक देने वाली है टेकनिकल बैटर से तो अगर जील की आप अगर तो ये सब्सक्राइब कर रहे हो एक टीम में सीवीड कर सकते हैं विकेट से लिए निस्टी तुम से निकालके दे सकती है और साथ ही साथ क्या है तो आप इससे बैटिंग से विक तर सकते हैं किस से जैस चौनस को दोन वेनिंग में इंपोर्टन पीक है है अना चाही करत है एले स्क्राइब करने वाली एक से रहा है इस सब्सक्राइब कर यह बैटिंग कर आती है तीन बहुति इसर से तो ग्रयाली के टीम में आप यह इंपोर्टन पिक रहने वाली है जी या ऐसा की टीम आप बना रहे हो फिर इसको अगर एक टीम के साथ में जा रहे हो सी बीसी कर दो यह ट्रॉम्ब कार्ड पीक है कौन तो एले स्केप्सी हमें लग रहा है आज वाले में क्या है सोरी राइट कर रहे हो तो फिर एक अगर मांग लो आप एक टीम बना रहे हो है ना दूसरे टीम कम्बिनेसंस करना फिर कर दना सी बीसी टूप यह लगता है कि इसकी बड़ी पारी आ सकती है आज वाले मैच में है ना दोनों इनिंग में इंपोर्टर पिक रहने वाले है उसके बाद नह इसके इसके आफर कितने है तीन प्लस उवर यह भी करने वालिए तीन प्लस वरक रियह होती है और मुडल आउडर में ब् Chinese की आईतिक बाति हो निप मड़ीश्या बागी उसके बाद आम आता है वह और ऑल राउंडर फॉर्मेट में आप पूर्ण राउंडर फॉर्मट में आता है नाम किसकी तो मॉलिन येक्स का यह क्या है तो मॉलिन येक्स जो है आपका इसके ओबर चार वर कनफा में में अर्डिल और बॉलिंट रहती है और देखू अभी तक जो डवलू प्यस्टीश का रिकॉर्ट्स है पूर्ण डवलू प्यस्टीश की में बात बता दूँ आपको तो हर मैस में ये एक एक विकेट दो विकेट है ना प्लस में टीम जो है इससे दो तीन मैस पहले ओपन करा रही थे टीम इससे है ना ओपन करा रही थे वहाँ पे लेकिन अब क्या है तो यह इसकी जो बैटिंग वहेट यह सात नंबर पियार है थिस साथ नंबर पियार है थे तो देखो यह अगर इसको चांस मिलता है थो देखो अगर इसको चरीकर upstream कर सकते हैं इससे तो आप को अब रहाड कर सकते हैं यह कसी ऐग अंएर बाॉल न बाॉलिंग का एक दो लिगम कर रहे तो अगर फिर इसको कर सकते हो शना भी सिक जर्श ग्रॉप है इसको तो मोलेन स्कोई अगैस को भीचि करना तो दो नुए कर सकते हो लेकिन अगजार्ट इनई कर ना खोरम पास्ते हो जर्फ अब हम बात कर लेते हैं बॉलिंग और में किस किस बॉल्ज को हमारे लिए इंपोर्टेंट हो सकते हैं किसको हम कर सकते हैं सी भीची ग्रेल्डी के टीम में है ठीक है अब अब कर लेना अगर पूरे लाइफ आप इसके ओभर कन फॉर्म नहीं है इसले मैंस में टीम ने इस से यह जादा इसके नए जाने जाने वाले हैं तो फिरेश को पर आचके लेना है राइट अमेडियं पेसर से लेकिन यह बड़ी मैस का पिन से हैं और यह बड़ी मैज प्लिएस चुक्षि कभी बड़ी है बड़ी है को हो शकती है कभी भी हो शक्ती है चुकि यह नहीं है कि पूरा डवलू पीर सीजन चल रहा है एक मैच में दो वीकेट ली हुई है तो आज भी इसका फ्लॉफी चलने वाली है ऐसा कुछ नहीं है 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 ना हो सकता है कि टीम इससे ग्रीपिंग बढ़िया मिले है ना पेस्ट की ग्रीपिंग कि यह कभी भी हो सकती है कभी भी है जुआ की आरवापि यहाद को व्यी जक्की बार बी इसको राषि töमप पहले बॉलिंग कर रही है तो फिर इसको ट्राइब करना तो कि इसकी ओवर कनफर्म नहीं है है ना हो सकता है कि अजिस से टीम वहीं जो पिसले में तराये हुआ है पाउर प्ले में एक वर गेंड कर आए और ठेश से कहानी इसकी सोड़ा है नहीं करें उसके बाद माता है आप प्लेस में यह क्या है आपका तो राधा जो है दो मैसिफ लॉप चल रही है हर और कोई इश्कों डॉप करेगा सहां तक सेलेक्शन प्रशंट की में बात मतां दो आपको तो हमें लगता है कि वहीं परसंट की आजपास इसके सेलेक्शन परशेंट है इसके राधा यादों क आप सब को याद होगा कि राधा यादो एक मैच में चार प्लस लिकट चार ओभर में लिया हुआ ले हुए थी है ना स्लो लेफ्टाम और्थो ड़क्टर से मिडिल और में इसकी बॉलिंग आती है ना मिडिल और में यह बॉलिंग करेगी और अपनी कोटे का चार ओभर बढ़िए और यह लिए निश्ची तो उसे बिकाल कि आपको एक दो भीटर निश्ची तो शे निकाल के दे सकती है ने एक दो भीकट निकाल कि आपको दे सकती है तो फिर इसको लेना आप ग्रैंडी के टीम में ओके ट्राइब कर सकते हो दोनों लेकिन अदरवाइस अगर टीम बना रहे हो तो फिर इसको भीची कर सकते हो ग्रहीं पिच को जदा यादाओ को है ना तो वो चीजें बाकि उसके बार नंहीं आता है शोभना आशा का फ़्सुरुना आशा और श्रहंका पातिट मैं एक ही बाढ़ में दोनों को मैं बता रहा हुं आपको शोभना आशा अगर कर रहे का पातिल है अगर यह दोनों ऑफ खिक यह दोनों बेंकर मस्रीन करें तो इंगरकती को कॉन। तो श्रेयंका पाटल लेकिन शोबना आशा अगर श्रेकर में बॉल लिए तो इसके दो बार करें दो प्लस तेन वड़ ये कर सकते हैं शोबना आशा अधर्वाइस ग्रेयंड ली की टीम खेल लेओ चाहो तो ये दोनों को ले शकते हो लेकिन अगर डॉप करना चाहो तो वहा प्लस में यह दोनों देख में बॉलिंग कराती है ना जैसा आप सलने देखा हुगा शोबना आशा को जो इसमें बीश्वा भर करा रही थी और इसी के बाड़ लॉट यह टीम ने विन किया हुए पाच रंड से इसके वज़ें से तो शोबना आशा की वज़वाइस है ना इसके बाद नामाता है आपका शीखा पांडे का देखो शीखा पांडे अभी तक डवलू प्लस को इसके चार अबर कनफॉर्म है यह हर मैच में एक डिकट आपको निकाल के दे सकती है राइक साम मडियम पेसर से है अगर मांगो दिल्ली पहले बैट बॉलिंग करा रही है तो फिर आपके लिए इंपोर्टेंट रहे किये कौन तो शोबनाश सोरी हां सिखा पांडे ठीक है ले सकते हो ग्रैनले के टीम में जालो अक्यम पहले बॉलिंग करें तो है ना लेकिन एक ह्रुं और Mr. लेकिन ये पहले बॉलिंग करते हैं और भी ज्यादा इंपोर्टिंट रहते हैं उसके बाद आपका नाम आता है बॉलिंग फॉर्मेट में कि मनी मिन के इसके दू ओभर करता है दो प्लस तीन प्लस ऑफर ये क्रेसिक अदरवाइस अगर ये खेलती है ये क्या है और बेकर से तो ग्रैन लिकिति मगरें बना रहे हो तो भॉलिंग करें ड्रॉय कर्या लिकिन में ना प्रेंग ऑता ही है ना था कि अधर्वाइस उसकी बाद कोई प्लेयरस नहीं पुखरकर से तो फज्रेश को नहीं टीम वॉलिंग गाले ही और mil यह विदू नहीं आधे को कर लेते हैं कंबी नेसंस की कि दिए सित सबसे बड़ी चीज होती है तो समझ गहाए ना तो पिर आपकी पर दिए कोई तक्लिक मुई कोई दिक्कत नहें राने वाली है सकते कमीनेशन न हे चलो सुन पहले बारंगे चलो कमीनेशन बता दें उसन दिर कमेंट इसन या नो ऑफ्त आप या मैंगे कमीनेशन तो आज सेन कमीनेशन गौन करेंट करें आञे और सेयों यह स्वक्तिंस एफ यह सब्सक्राइब Yes और जो लोग पहले बार में कौन भी निकड़ेगा भाय प्लेज कम्बनेसिंग ठीक है कि अधीड कम्बनेशन। जो लोग पहले बार जोड़े होंगे और जो पूरे लाइफ एंटेसी से हार रहे होंगे शब्सकाइब तो करे ही लिए ना चुकि यहां हवा नहीं रिजल्ट जाती है है ना रिजल्ट अगर पहले ना मौनल्ट मौनल पहले बैट हैं अब यहां आजाओ कम्बैंस की पात क्यों कि कम बेंट सब्सक्राइब च्डिक समय होती है ना उसमें ट्रंप कार्ड प्लेस इंक्रूड होना चाहिए ठीक है मान लो आप समझ जाओ कि दिल्ली पहले बैटिंग कर रहे हैं ना दिल्ली बैटिंग कर रहे हैं ठीक है आपका करने कौन है तो ओपन करने आएगा आपका आपका शेफाले बर्मा है ना और मेग लेविंस यह दोनों क्या और में अब देखो कि जब यह दोनों ओपिन करने आ रहे हैं में यह फाली या तो वहां पर आपका टॉप में एलिस केप्षी आ जाएगी एलिस पेड़ी आ जाएगी और नहीं तो इसके साथ में एलिस पेड़ी के बाद आती है कौन तो रेनुकाशिन ठाकूर आ सकते हैं तो पावर प्ले में निस्ची टूप से विकेट तो गिरेंगे ये कनफॉर्म तो अधर वाईज आप माल लो श्यफाली वर्मा को ड्रॉप करना तो मिड्ल ओर में क्या करना जेमी को नहीं करना है तो यह ग internродal को नहीं क्रोंने कर और ज़सेहां कई सब्सक्राइब प्रसक्राइबंगे में हैiger को यह सब्सक्राइब क्यूंक हो जब तो सिर्ब घर पर चुड़े來到 मेग लेयर सबस्सक्राइल है तो मेग लिभ्र ट्रोप कर ना तो esos कैंसेह को में करें यहां प्लेश केसिं को लिए ओकेविश्ट के अपने ग्याइफिश्ट केवग ऐफट करने घ्क मार्टेवे देहिंगे दोनों है न ये आपके लिए दोनों इंपोर्टेंस रहेंगे जब आफ पाली को जो करें है तो जैमी को नहीं दोनों को कर दिए सब आप यंठानों को जौप एक शर्ट तो फिस किंधनी स्कुठ depends प्लेसमें इस से तो आप बड़ी पारी कर सकते हैं यह टेकनिकल बैटर से कौन जोंसे बास में आगई दिल्ली के तरफ से आप बॉलिंग आप बॉलर्स आपके लिए कौन को इंपोर्टेंट रहने वाले हैं ना बॉलर्स बैसिकली मैंने बता है लेकिन एक बर आपकी बॉलर मैं आपके लिए सबसे पहले सबसे पहले नाम आता है किसका अदिन में दूसरा कौन आती है तो अरुंधति रैरी आरूंधति हर्डी आपके लिए इंपोर्टेंट फिक रहेगे शो कि तीन ऊबर जब अरुणद्धिव लिए और उसके तीन ऊबर से फिञ से अ एक हैं तो आपके लिए इस निखेस्ट इसर हैं आपके लिए छित्रियों कहाते तो नहीं दुलныकर जाच वा साथ सब्सक्राइब किसी को कोई प्रोब्लम से नहीं समझ पाड़े हो अब हमें नहीं लगता है कि इससे बढ़ी आप कई समझपाओंगे इससे बढ़ी आप कई समझपाओंगे सब्सक्राइब करना कहा से बताना है तो मैं वह चीज बताऊंगा चूकि मैं नहीं चाहता हूं कि आप सब कई यह कोई प्रोब्लम से क्रियट हो जाए ठीक है एक है हाऊ कमेंट करना मैं बता दूगा वाकी जो लोग पहले बजिए बादे होंगी रिस तक है नहीं बटा देंगे सबनसावई चोंटी कमां लोग फ्रीभ है यह उर मस्मा पहले अचिस थरी कमाने है है बैटने कर रहे हैं अब चलो हम इसकी थोड़ी से सब्सक्राइब कर लेते हैं इसकी कंबिनेशन कैसे करेंगे मन्धना और आपका कौन है था तो देखो यहां पर मैंने दोड़ आपका नाम शोफिया हुआ था या तो मोरनियक्स आ सब्सक्राइब करेंगे तो मोलनियक्स तो नहीं करने वाली ओपन या तो मेगना आएगी ठीक है और नहीं तू आपका शोफिय रीवाइज चार मैंसे फ्लॉप चल रही है मंधना जो है चार मैंसे फ्लॉप चल रही है मेगना को मैंने किया मुझा ट्रंब कार्ट बोला सोफिय डिवाइन्स की एक पोपर कनफर्म है एक डोगर करेगी थोड़ीशे हिटर मिश्टार की बैटर से पाउर प्ले में तेजी के साथ स्कूर करते हैं तो पहले यह बैटिंग कर रही है तो फिर इसको लेना है और मेगना को दोनों निन में इंपोर्ट पर लेकिन सोफिय डिवाइन्स जो है जो है इसको ट्राइब कर सकते हो आप तो नबना को जब आप ड्रोप करोगे तो वहाँ पर आप एलीस पिरी को ट्रॉप मही तो वहां पे जरूर बनादना सी या भी सी एलीश पिलिको ठीह रहा है जूद आप इसमें मानलो मेगना को ड्रॉप कर रहा है चल्वाय अगर मेगना ओपिन करती है तो अजर वाइज डिल्ष होड़ाइग कर रही है तता करतू है तो अगर मंदना को डोप करना तो फिर मेधना एलोल करेग между आय स्पीर करई तो फिर अगर अगर कर रही है तो बहुंदा ऑन ना को डॉप करना तो मेधना कुञा को भूप करेगी तो अगर मेधना को डेट्वित खायकिन मेधना तो टात्य हो JOSH को नहीं को होगे रिचा गोस को क्योंकि यह जो है मिडिल और की सबसे बेश्ट पीख है आज सीवी की है ना आज सीवी की तो आप इसको ले सकते हो बाद समय में आ गई मान लो अब क्या है पूरे के पूरे फैंटेसी जगत क्या है तो यह इस प्लेयर्स पर ठिका हुआ है एल है देखने वाले हों एलिस परी हर किसी के पेंटेसी टीम में रहने वाली जब आप इसको ड्रॉब करोगे एलिस परी को मान लो आज ना है इसको विकट मिला ना ही आज रण करने करने वाली है मान लो है ना जखाश से लभी मरेवाज जखाश नहीं हर चिछ बढ़िया है न प्रेडिक्शन्स हो चाहे कुछ भी हो है न हट बढ़िया है रिजल्ट मिल रही है हर किशी को है लेकिन थोड़ी चीज़ है मैंने बोला ना कल के चलो यार बता जाते हैं कल से हैं समझ जवाब से तो मानलो आप एलिस पीरी को ग्रैंडी के टीम से ड्रॉप कर रहे हो जयसे कम्मीजिसंस बता रहे हूं उस अधाडर पर इसको डॉप कर रहे हो घ्र को तो वहां पर क्या करना जॉर्जीया वरेहम को नहीं करोगे जॉर्जीया वरेहम को नहीं करोगे जील में ठीक है जॉर्जीया वरेहम को जील में लेना तो उसमें इसको भीची करें जब इलिस्केप्सी को ड्रॉप करोगे तो वहां पर जॉर्जीया वरेहम को ड्रॉप नहीं और प्लेस में ये क्या है आपको और ब्रेकर से आपको निकाल के दे सकती हैं जो तो आ गेंड्यक्र से लेकिंद्डेकर से लेक बड़ेकर से चार भर तीन वह गिन करेगी यह तो बात समझ में आए इतना आप समझ जा रहे हो तो फिर अब मैं बताने वाला हूं बॉलर साथ के लिए कौन इंपोर्टेंट रहने वाला है एक चीज़ मैंने नहीं बता है शोफी डिवाइंस की बाड़े में मान लो आप सोफी डिवाइंस को भी ड्रॉप करें हो ग्रेंड नियक्ष को नहीं फ्यक्राइब करना और जब मोले नियक्ष को लेना तो वहां पर फिर भी भीज़ी आप कर सकते हूं बात समझ गहें तो यह चीज़ी है अब चौला बॉलिंग फॉर्मेट में आरसे वी के तरब से कौन हमारे लिए इंपोर्टेंट है किसी को कोई यता है तो सबुत्य को थैनल लुस्टिन कौन स्विधे समय के थो सबुए है क्या दो क्यों कि क्लें है कर दो कली ऎल tylko करना जेहां मैं जाहां समझ में रहाए बन सब को अब बार्रुफ में उठानों िसको जहाँ है क्लीए यह मैश्रल के नाथ जड़ी एक चानल करना बार जबालिंग फॉम्मेट में आपके लिए माने पता दिया मुझा सोभना आशा चुना आशा और प्लेज़ों के लिए इंपॉर्टेंट रेंगवारी इंपॉर्ट द्रेंवारी तुर्मेट और इसके साथ अगर जा रहे हो तो रेनुका सिंठाकूर को मैंने बोला तो पहले अगर बॉलिंग कर रहे तो प्रेज को जीन के टीम में आप लेगे रहे हैं इसके क्या है तो एक ओभर कनफॉर्म है दो बर चुकि पिछले मैच करेंगी मात्री एक वर गेंट कुछ था अब किसी को कोई प्रॉब्लम्स तो फटा फट करें जिसको जो जानना है फटा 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 कमेंट बॉक्स में करें और क्या किसको नहीं समझना है हमें हमें नहीं है किसी पूप मीट है हमें लगता है कि ही हाज किसी को प्रॉब्लम्स रहने वाली एप पूरी पूरह कि ठाukan प्रुकिर इशने करेंन चलो बता थेते हैं आज वाला मैच ऑन्स को वेलिक कर रही हैं आर uelॉनों ने याजवाला याज सिदी मैच को गारें दिल्ली दूस्रें में बॉलिंग कर गिता अच्छा है सब सब निपताओ थालिक बीड़ा हम लो हाँ दिल्ली शेक्द इनिव बॉलिंग करें टैपने मनना भी सी कैप सिट नहीं लेकिन किसी एक टीम में करना मंधुना को शेक्ट करना अब किसको जो जो भी डाउट है फटा पट अपना दरज करो कमेंट वोक्स में करना चुकि यह ज्यादा टाइम नहीं तर गया है किसी को और कोई है ना कन फ्यूजन से हैं किस फॉर्मेट चूज करो आप सब किस फॉर्मेट को जनकारी चाहिए सी भीशी आप किस फॉर्मेट में जानना चाहिए अगर दिल्ली बॉलिंग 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 कर रही है तो वहां पे आपके लिए राधा यादों इंपॉर्टेंट होगी है ना है अगर दिल्ली शेकर दूलिंग में बॉलिंग कर रही है तो आपके लिए राधा यादों जो होगी इंपॉर्टेंट रहने माझे है ना राधा यादों ठीक है जोन वहीं ना शेकर जोनस verfister्तिक है जोन संस टेक है दॉंस यह आपके लिए इंपोटेंट रहने वाले हैं डोल अधरवाइज इसके साथ में अगर जाड़े हो तो अरुन्धती रियर्डी को ड्रॉप नहीं करना चुकि अरुन्धती रियर्डी जो है ना काफी बढ़िया फ्रेडिंग करती है ना फ्रेडिंग से आपको बहुत बहुत प्लाज में तीन बढ़ इसके करफ रहना है अरुन्धती रियर्डी के तो यह आपके लिए इंपोटेंट रहने वाली है ना बागे टिश्टन्स आदू पहले बॉलिंग करें तो फ्रेज को ट्राइज करना अदर्वाइस किसी कोई को प्रॉब्लम से तो करुफटा पट कम अब आप सब ठीक है अगर आप सब जिस्सों हो गया फिर याओ आप समझ तीम लगा जिसको जोदी प्रॉब्लम से अभी अगर है कि असर्फिस कौन सा है जो एगा है अचा वह इसकोर इगा है अचा वह प्रॉचिंग की अपोछी हो जहां तक तिन तीन सर्फिस है ना तो थीन सर्फिस है तो हमें लगता है कि आज वाला मैच कुछ निव प्रां निव प्रव्लाइन दीला जाएन लेकिन पेस्ट बढ़ी बनाया जाएगे फ्लैट बनाया जाएगी है तो आपके लिए इंपोर्टेंट रहने वाले हैं ना और नर्स और बॉलर्स जब उतना लेकर चलोगे ना तो चुकि हर कोई कहा करेगा टॉप से अपना काम कहानी लेकर चलोगे हैं है आज सायद इस पर मैस होगा हाँ हमें वह भी लग रहे हैं कि लगदा इस नहीं मैस रहने वाली यह क्योंकि जो कहानी है आपका अफ़साइड जो चीजे हैं ना वहां पर थोड़ी सी स्वाड़ी एंग्ड़ेंगा बैटर्स जोगी है आज सी पर शी कन फरम बोलो भाई या कि दीरा जे यह फैंटेजी है ना फैंटेजी है और इसमें कोई फिक्स की जहां तक सिलसिला है आप सबसे पहले मैं बता दू आपको बे बेसिक आप एक चीज बेसिक जनकारी ले लो ग्रैंड लीग वहीं विनर होता है जिसके टीम में ट्रंब कार्ड प्लेयर्स होते हैं ऐसे कि आप ड्रंब कार्ड प्लेयर्स अपने टीम में लेना चालू कर दिये ना तो आपकी जीत हर मैच प्लतर की से भीर में जाओगे तो ऑफ्र वही जाने माली है बेड कि फीर में जाओगे भी कुछ नहीं आने वाला है जो लगेगा वही आपकी तो इसलिए मैं यहीं ब आप उठाके देख सकते हों बहुत साड़े लाइब शेशन पीछे पर हुए है लगादो सैलेस आज मैस को बिन कर रही है आप अरसीबी पे लगा दो तो आज वाले मैच हो ठीक है आड़ सीवी पे जा सकते हैं लिए अरसी भी कर दो है ना चुकि हमें लगता है कि आड़ सीवी आज मैच को कर दो है ि तो फाइनल मुकावला है पीयसे मैस कौन कौन खेलेगा तो आप सब कमेंट करो अगर पीस झीन उक्रिण है आज वाल है जाए ना उस होड़ा से उसके भीला प्रह देनगा है ρां इस परिकाों जिस परकार मैंने कंबीनेशन बताई है अ Арराएं कॉरो उसपरकार है ना जिस प्रकार में कम्भिनेशन बताया हूं काम उकर दुघ किसी जीट रने वाली है आफसे अद्रे पहले बैटिंग कर रहे है ना तो बैटिंग कर रहे है तो वहीं काम करना सेकेंड इनिंग में जो चीजे में बताया हूँ है ना वो चीजे करोगे ठीक है बाकी चलो मिलते हैं अच्छा ये बताओ किसी को और कोई प्रोब्लम्स नहीं नहीं है किसी को प्रोब्लम्स हो तो फटाफट करो मात रही है जो लाइब शेशन से आपका और दो से तीन मिट चलने वाले हैं ना साथ बसके पांच मिट को हम लाइब शेशन को शमाप्त करेंगी चुकि हमें बहुत सारे टीम प्रोवाइट करने हैं ना सब्सक्राइब लेकिन बहुत बड़े रिकोट्स बने हुए है जब जब मैंने बोला हूं जिस टीम को मैं बोला हूं वह विन किया हुआ है एक चीज़े हैं दो मैंस में वह दर उदर हो गया है लेकिन वह बड़ी माहिए रखती है जहां पर आप भी आल्ट्रा क्रारे वह दो टीम आधा दर दो टीम के अगर इसलिट दो मैस की नहीं हो रही तो बड़ी नहीं वह चुछ नहीं बोला जाता है नवीच अटरी को मैशेवारे लेने वाले है तो जिसको कर लेना जुट है तो जिसको मेंस कर लीना इसके न और अधर मैस की चार्जर के मशाद हो तो आई-पी-एल्स की जो चार्जर आपको लगेंगे है ना 22 मैच जो होने वाले हैं पहले उसके 2000 रुप्य आपको लगने वाले हैं तो जिसको जोई कर लेना हो कर लेना ठीक है जिसमें आपको फूल IPLC जो फर्स्ट लिष्ट जारी किया गया है जितने मैच अप की उसमें आपको continue है कर लिए और आपको लाइव सस्याजीय तो तो आपको आपको हरोई कर लिए और आप लाइब शेसिंट में जुर्णा पड़ेगा लाइव से समी आपको एक दू प्लेयर्स चेंज करने होंगे हाद या एक दू प्लेयर्स और चेंज कब करोंगे जब आपको पता हो जाए आज चलो मिलते हैं नेक्ट लाइन बस ब्सक्त्राव जीत रहे हैं नाा अच्छी बात है इसी प्रकार तो चलो जो बते हैं नेक्स्ट लाइब सेशन्स में लगी अवग साड़े लोग पहले बाढ़ होंगे फटाफट लाइक कर देना है ना और जो पूरे लाइफ फैंटिसी से हार रहा होंगे शब्सक्राइब करके और लोग अभी तक प्यार नहीं दिये होंगे प्यार देना जिस जोलो टेलिग्राम में जवाइनी किया होंगे जाके जवाने करेंगा ठीक है अगे चलो मिलते हैं नेक्स्ट लाइब शेशन के ओके लावी थैंकी थैंक्स पर वोचिंग बेस्ट अपलग और लाफ यू लाइब